ड्रक्स के दुरूपयोग और इलीगल ट्राफिकिंग के खिलाफ अंतरास्ट्री दिवस पर लिटल हाट्स पॉल्लिक फोल ने हैंटी नार्कोटेक्स तास्क फोर्स कारेम ब्रांच जमू के सयोग से एक ड्रग विरोधी रैली का आयोजन किया रैली में बड़ी संख्या में चात्रों ने फाद लिया जो स्कूल से शुरू हुई और तुलमुला के विभन शेत्रों से होकर गुजज़री और बाद में मुखे बजार तुलमुला में समाप्त हुई विद्यार्थी ने बताया कि रैली का मुखे उदेश लोगों को नशे के बारे में जागरूप करना नशे से होने वाले नुकसान के बारे में जागरूप करना था चात्र सभी विशेशकर युवाओं को नशे से दूर रहने का कड़ा संदेश दे रहे थे इस कारे करम में समाजी कारे करता बलाल भठ भी शामिल हुए इस कारे करम के मादयम से समाज को नशीली दवाईयों के दरोपयों के प्रती जागरू किया गया स्प्राइब जड़ाइब दाइब थाइब का रियास तालब एलिम लिडल हर्ट्स पप्लिक स्कूल का हमारे स्कूल ने आज रैले निकाली थी यह सब लोगों को मालूम है कि आज इंटरनेशल डागेज जे मना रहा था वर्ल्ड में तो हमारे स्कूल ने इसमें एक रैली निकाली थी हमारा यह मक्सद था कि हमारी जो अवाम है वो इस लानचे मेरीबा हमीद लिडिल हाट्स पब्लिक स्कूल की तालिबा तमाम दुनिया वालों को यही ख़बर देती हूं कि आज पूरी दुनिया में ड्राग डे मनाया जा रहा हैं तो हमारे स्कूल ने एक रैली निकाली जो कि इसी पर मुनक्त थी कि हम अपनी सोसाइटी को ड्राप से रखे हमारे साथ एंटी नार्कोटिक्स डिपार्टमेंट वाले और सोशल एक्टिविस्ट बलाल सर थी जिन होने हमारे साथ इस रैली में शामिल हु गई जो आर्गनाइज की थी एंटी नार्कोटिक टासक फोरस्टीम और यहां लिटल हुटस पापलिक स्कूल तुलमला के इस राक से आज जहां पर यही मेसेज निकली कि हम अपने बच्चों को कारी बनाएंगे हार्फिज बनाएंगे आलम बनाएंगे डॉक्टर बनाएं और कलको सुसेडी बुर्बाद और तबह होती है और अलहम्दलिल्ला यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे कनकलोड हो गई विद इस मेसेज के लेट अस सिटेंड टुड़े फर बेटर तुमारो मैं मन्जूर आहमद जटल होट्स पबिक स्कूल में ऐसा टीचर काम कर रह है कि इंटरनेशनल लेवल पर आज रग्डे मनाया जा रहा है तो इस सिलस्ले में हमारे स्टूल ने भी एक रैली निकाली थी जिसकी क्लाबरेशन थी एंकी नौर्कोटिक्स डिपार्टमेंट कश्मीर और हमारे अजीज बिलाला हमद्बाट साहब जो शाना बाशाना में मुटला हो चुकी है हमारे नव नहा चोटे चोटे बच्चे हमारी बच्चियां जो इस वबा में मुटला हो चुकी है वो इस वबा से धूर रहे तो यही पाइगाम था बिलाल साहब ने भी अपने और से अच्छे अच्छे पाइगामात पेश किये तो अगर हम इन पर पर अमल करें खाली यह रहलियां या प्रोग्राम उसमनकत नहीं करने बलकि हमें इन पर अमल भी करना है तो इंशाल्ला आगे चल कर यह सोसाइटी इस वबा से पाक हो